क्या खाएं कि बच्चा हमारा तेज़ दिमाग का हो? तो बच्चे के तेज़ दिमाग के लिए गर्भवती महिलाओं को चाहिए संतुलित आहार, जिसमें ड्राई फ्रूट, हरे पत्तेदार सब्जियां और जो सबसे ज़रूरी है बच्चे के ब्रेन डेवलपमेंट के लिए, बच्चे के तेज़ दिमाग के लिए, वो है डीएचए पाउडर, जिसे आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिया है, जहां से जाके आप इस डीएचए पाउडर को खरीद सकते हैं। ये पाउडर जिन महिलाओं को दूध नहीं बनता उन्हें भी लेना चाहिए, क्योंकि यह लैक्टेशन में भी मदद करता है, दूध बनाता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल health care सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को समय से मिलता रहे। और प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। महत्वपूर्ण सूचना, सही और ठोस निष्कर्ष पे पहुंचने के लिए आपको ये वीडियो अंत तक देखना पड़ेगा, वरना आप गलतफहमी का शिकार हो सकती हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का वही चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक और महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या गर्भावस्था के दौरान chocolate खाया जा सकता है। तो आइए जानते हैं। pregnancy के दौरान अक्सर गर्भवती महिला की क्रेविंग्स यानी कुछ चीज़ों को खाने की तीव्र इच्छा होती है और कई बार तो यह इच्छा ऐसी चीज़ों को खाने के लिए हो सकती है जिसे अनहेल्दी फूड्स की कैटेगरी में रखा जाता है, फिर चाहे वह जंक फूड हो या चाइनीज फूड हो या आइसक्रीम हो या फिर chocolate. हालांकि chocolate को गर्भावस्था में अनहेल्दी माने जाने वाले खाद्य पदार्थों की लिस्ट से बाहर कर दिया गया है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि pregnancy me chocolate का सेवन करना पूरी तरह से सुरक्षित है। दरअसल साल 2016 में अटलांटा में pregnancy meeting of the society for maternal fetal medicine के दौरान एक स्टडी को सामने रखा गया, जिसमें बताया गया कि गर्भवती महिला अगर रोजाना chocolate का सेवन करे तो उसके गर्भ में पल रहे बच्चे के विकास में मदद मिलती है। इतना ही नहीं, pregnancy me chocolate खाने से प्रीक्लेम्सिया का खतरा कम हो जाता है और प्लेसेंटा भी बेहतर तरीके से फंक्शन करता है। साथ ही स्टडी में यह भी बताया गया कि pregnancy के दौरान chocolate खाने से कई तरह की स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को कम करने में भी मदद मिलती है। दरअसल chocolate में फ्लेवेनॉइड्स और मैग्नीशियम पाया जाता है, जो ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल और कार्डियोस्कुलर प्रॉब्लम को दूर करने में मदद करता है। लिहाजा अगर आप गर्भवती हैं और आपके मन में भी यह सवाल है कि क्या pregnancy के दौरान chocolate kha sakte hai, तो जवाब है जी हाँ, गर्भावस्था के दौरान chocolate kha sakte hai, लेकिन लेकिन लिमिट में रहकर, क्योंकि chocolate में कैफीन भी पाया जाता है और pregnancy के दौरान कैफीन का अधिक सेवन आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। अब ये कितना नुकसान कर सकता है तो आपके लिए बता दें कि हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, जहां पर आप जा कर के इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन ले सकती हैं। हालांकि यहाँ पे आपको थोड़ी सी जानकारी दे देता हूँ कि pregnancy के दौरान अगर कैफीन की अधिक मात्रा होती है तो गर्भपात होने का खतरा रहता है, बच्चा गिरने का खतरा रहता है। इस चीज़ को आपको जान लेना चाहिए।
तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे pregnancy me chocolate खाने के फायदे और ज़्यादा chocolate खाने के क्या नुकसान हैं। आइए जानते हैं। pregnancy me chocolate खाने के फायदे। pregnancy में अगर आपको chocolate खाने का मन कर रहा है तो खुद को न रोकें, chocolate खा लें, लेकिन लिमिट में रहकर, कम मात्रा में। वह भी डार्क chocolate खाएं, क्योंकि नॉर्मल chocolate की तुलना में डार्क chocolate गर्भवती महिला और गर्भ में पल रहे शिशु दोनों के लिए ज़्यादा फायदेमंद होता है। डार्क chocolate खाने के फायदे। प्रीक्लेम्सिया का खतरा कम हो जाता है। क्या होता है प्रीक्लेम्सिया? प्रीक्लेम्सिया एक ऐसी समस्या है जिसमें गर्भवती महिला का ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है और प्रोटीन का लेवल भी बढ़ जाता है, जिस कारण प्री मैच्योर लेवल का खतरा बढ़ जाता है। गर्भाशय में ऐंठन हो सकती है, खून का थक्का जमने लगता है और लीवर भी क्षतिग्रस्त हो सकता है। लिहाजा pregnancy के दौरान chocolate खाने से प्रीक्लेम्सिया के खतरे को 50% तक कम किया जा सकता है और यह गर्भावस्था की तीसरी तिमाही में ज़्यादा फायदेमंद होता है और यह गर्भावस्था के तीसरी तिमाही में ज़्यादा फायदेमंद होता है। इसके अलावा इम्यूनिटी बढ़ाने में मददगार है डार्क chocolate. जी हाँ, चॉकलेट्स में पाया जाने वाला फ्लेवेनॉइड्स एंटीऑक्सीडेंट का बेहतर सोर्स है, जो pregnancy के दौरान गर्भवती महिला की इम्यूनिटी को मजबूत बनाने का काम करता है। लिहाजा फ्लेवेनॉइड से भरपूर डार्क chocolate खाने से गर्भवती महिला का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है, जिससे ब्लड प्रेशर भी जिससे ब्लड प्रेशर को भी कम करने में मदद मिलती है। तनाव दूर करती है डार्क chocolate. गर्भावस्था के दौरान महिला के शरीर में हार्मोन्स का लेवल ऊपर नीचे होता रहता है और इस वजह से कई महिलाओं के लिए pregnancy बेहद तनावपूर्ण भी हो सकती है। ऐसे में chocolate इस तनाव को काफ़ी हद तक कम करने में मदद करती है। अनुसंधानकर्ताओं की माने तो रोजाना डार्क chocolate का सेवन करने से स्ट्रेस के लेवल अर्थात तनाव के लेवल को कम करने में मदद मिलती है। बच्चा होगा खुश और उत्साहित। आइए जानते हैं, chocolate के सेवन से बच्चा होगा खुश और उत्साहित। रिसर्च में यह बात भी सामने आई है कि जो महिलाएं गर्भावस्था के दौरान डार्क chocolate का सेवन करती हैं, डिलीवरी के बाद उनका बच्चा खुश और उत्साहित रहता है। स्टडी में इस बात की ओर भी इशारा किया गया है कि chocolate नवजात शिशु को मां से जुड़े किसी भी तरह के तनाव से भी दूर रखती है। इसके अलावा मिसकरेज का खतरा होता है कम। एक स्टडी में यह बात सामने आई है कि जिन महिलाओं ने गर्भावस्था के पहली तिमाही में रोजाना chocolate का सेवन किया, उनमें मिसकरेज होने का खतरा 20% तक कम हो गया। तो फ्रेंड्स, ये तो हुए गर्भावस्था में chocolate खाने के फायदे। आइए अब जानते हैं इसके नुकसान। आपको pregnancy me chocolate खाने के कई फायदों के बारे में तो बताया मैंने, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप हर वक्त जितना मन करे उतना chocolate खाती रहें। pregnancy me chocolate की क्रेविंग्स को कंट्रोल में रखना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा chocolate खाने के कई नुकसान भी हो सकते हैं। आइए जानते हैं। chocolate में कैलोरीज अधिक होती है। chocolate में काफ़ी मात्रा में फैट और कैलोरीज भी होती है, जिस कारण अनचाहा वजन बढ़ सकता है, आपका वजन ज़्यादा हो सकता है। pregnancy के दौरान अगर मोटापा या ओवरवेट की समस्या होती है तो जेस्टेशनल डायबिटीज़ वेरिकोज वेंस, हाई बीपी जैसी समस्याओं के साथ साथ सी सेक्शन डिलीवरी का भी खतरा बढ़ जाता है। सी सेक्शन डिलीवरी का मतलब सिंपल भाषा में बोले तो ऑपरेशन से बच्चा पैदा होना। अब आइए जानते हैं चीनी की अधिकता। भले ही आप pregnancy के दौरान डार्क चॉकलेट का सेवन क्यों न करें, लेकिन इसमें चीनी की मात्रा बहुत अधिक होती है। आपको बता दें कि करीब 45 ग्राम डार्क चॉकलेट में 20 ग्राम तक चीनी होती है और बहुत ज़्यादा चीनी का सेवन करने से pregnancy के दौरान डायबिटीज़ होने का खतरा होता है, दांतों से जुड़ी समस्याएं और वजन बढ़ने जैसी समस्याएं भी हो सकती हैं। इसके अलावा कैफीन की अधिकता, चॉकलेट में कैफीन अधिक होता है जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया, और गर्भावस्था के दौरान बहुत ज़्यादा कैफीन का सेवन शरीर की नॉर्मल क्रियाएं प्रभावित हो सकती हैं और बहुत ज़्यादा कैफीन का सेवन करने से सीने में जलन की समस्या हो सकती है। इसके अलावा मिसकैरेज का भी खतरा उत्पन्न हो सकता है, तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। आइए अब जानते हैं किस तरीके का चॉकलेट ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो मिल्क चॉकलेट, वाइट चॉकलेट या नॉर्मल चॉकलेट की जगह डार्क चॉकलेट गर्भवती महिलाओं के लिए ज़्यादा सेफ माना जाता है और ज़्यादा फायदेमंद होता है। दोस्तों, हमारा मकसद था इस बारे में जनरल इन्फॉर्मेशन आपको देना। इस बारे में डॉक्टरी या प्रोफेशनल इन्फॉर्मेशन के लिए आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। हो सकता है। लिहाजा pregnancy के दौरान चॉकलेट खाने से प्रीक्लेम्सिया के खतरे को 50% तक कम किया जा सकता है और यह गर्भावस्था की तीसरी तिमाही में ज़्यादा फायदेमंद होता है और यह गर्भावस्था के तीसरी तिमाही में ज़्यादा फायदेमंद होता है। इसके अलावा इम्यूनिटी बढ़ाने में मददगार है डार्क चॉकलेट। जी हाँ, चॉकलेट्स में पाया जाने वाला फ्लेवेनॉइड्स एंटीऑक्सीडेंट का बेहतर सोर्स है, जो pregnancy के दौरान गर्भवती महिला की इम्यूनिटी को मजबूत बनाने का काम करता है। लिहाजा फ्लेवेनॉइड से भरपूर डार्क चॉकलेट खाने से गर्भवती महिला का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है, जिससे ब्लड प्रेशर भी जिससे ब्लड प्रेशर को भी कम करने में मदद मिलती है। तनाव दूर करती है डार्क चॉकलेट। गर्भावस्था के दौरान महिला के शरीर में हार्मोन्स का लेवल ऊपर नीचे होता रहता है और इस वजह से कई महिलाओं के लिए pregnancy बेहद तनावपूर्ण भी हो सकती है। ऐसे में चॉकलेट इस तनाव को काफ़ी हद तक कम करने में मदद करती है। अनुसंधानकर्ताओं की माने तो रोजाना डार्क चॉकलेट का सेवन करने से स्ट्रेस के लेवल अर्थात तनाव के लेवल को कम करने में मदद मिलती है। बच्चा होगा खुश और उत्साहित। आइए जानते हैं, चॉकलेट के सेवन से बच्चा होगा खुश और उत्साहित। रिसर्च में यह बात भी सामने आई है कि जो महिलाएं गर्भावस्था के दौरान डार्क चॉकलेट का सेवन करती हैं, डिलीवरी के बाद उनका बच्चा खुश और उत्साहित रहता है। स्टडी में इस बात की ओर भी इशारा किया गया है कि चॉकलेट नवजात शिशु को मां से जुड़े किसी भी तरह के तनाव से भी दूर रखती है। इसके अलावा मिसकैरेज का खतरा होता है कम। एक स्टडी में यह बात सामने आई है कि जिन महिलाओं ने गर्भावस्था के पहली तिमाही में रोजाना चॉकलेट का सेवन किया, उनमें मिसकैरेज होने का खतरा 20% तक कम हो गया। तो फ्रेंड्स, ये तो हुए गर्भावस्था में चॉकलेट खाने के फायदे। आइए अब जानते हैं इसके नुकसान।
आपको pregnancy me chocolate खाने के कई फायदों के बारे में तो बताया मैंने, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप हर वक्त जितना मन करे उतना chocolate खाती रहें। pregnancy में chocolate की क्रेविंग्स को कंट्रोल में रखना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा chocolate खाने के कई नुकसान भी हो सकते हैं। आइए जानते हैं। chocolate में कैलोरीज अधिक होती है। chocolate में काफ़ी मात्रा में फैट और कैलोरीज भी होती है, जिस कारण अनचाहा वजन बढ़ सकता है, आपका वजन ज़्यादा हो सकता है। pregnancy के दौरान अगर मोटापा या ओवरवेट की समस्या होती है तो gestational diabetes, varicose veins, high BP जैसी समस्याओं के साथ साथ सी सेक्शन डिलीवरी का भी खतरा बढ़ जाता है। सी सेक्शन डिलीवरी का मतलब सिंपल भाषा में बोले तो ऑपरेशन से बच्चा पैदा होना। अब आइए जानते हैं चीनी की अधिकता। भले ही आप pregnancy के दौरान डार्क chocolate का सेवन क्यों न करें, लेकिन इसमें चीनी की मात्रा बहुत अधिक होती है। आपको बता दें कि करीब 45 ग्राम डार्क chocolate में 20 ग्राम तक चीनी होती है और बहुत ज़्यादा चीनी का सेवन करने से pregnancy के दौरान डायबिटीज़ होने का खतरा होता है, दांतों से जुड़ी समस्याएं और वजन बढ़ने जैसी समस्याएं भी हो सकती हैं। इसके अलावा कैफीन की अधिकता। chocolate में कैफीन अधिक होता है, जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया, और गर्भावस्था के दौरान बहुत ज़्यादा कैफीन का सेवन शरीर की नॉर्मल क्रियाएं प्रभावित हो सकती हैं और बहुत ज़्यादा कैफीन का सेवन करने से सीने में जलन की समस्या हो सकती है। इसके अलावा मिसकैरेज का भी खतरा उत्पन्न हो सकता है, तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। आइए अब जानते हैं किस तरीके का chocolate ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो मिल्क chocolate, white chocolate या नॉर्मल chocolate की जगह डार्क chocolate गर्भवती महिलाओं के लिए ज़्यादा सेफ माना जाता है और ज़्यादा फायदेमंद होता है। दोस्तों, हमारा मकसद था इस बारे में जनरल इन्फॉर्मेशन आपको देना। इस बारे में डॉक्टरी या प्रोफेशनल इन्फॉर्मेशन के लिए आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या खाएँ कि बच्चा हमारा तेज़ दिमाग का हो? तो बच्चे के तेज़ दिमाग के लिए गर्भवती महिलाओं को चाहिए संतुलित आहार, जिसमें ड्राई फ्रूट, हरे पत्तेदार सब्जियां और जो सबसे ज़रूरी है बच्चे के ब्रेन डेवलपमेंट के लिए, बच्चे के तेज़ दिमाग के लिए, वो है डीएचए पाउडर, जिसे आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिया है, जहां से जाके आप इस डीएचए पाउडर को खरीद सकते हैं। ये पाउडर जिन महिलाओं को दूध नहीं बनता उन्हें भी लेना चाहिए, क्योंकि यह लैक्टेशन में भी मदद करता है, दूध बनाता है।